हलो गाइस कैसे हो आप लोग तो पिछले साल हमने रूमर्स सुना था वीवो नेक्स 5 के बारे में और कहा जा रहा था कि इस फोन पे अंडर डिस्पले कैमरा होगा जैसे कि वीवो के कॉंसेफ्ट फोन एपेक्स 2020 फोन में देखा गया था जो कि 2021 में लौंच होने की दावा किय जा रहा था पर लौंच नहीं किया गया लेकिन अब वीवो नेक्स 5 के रूमर्स देखकर यह लग रहा है कि यह फोन वीवो की कॉंसेफ्ट फोन एपेक्स से ज्यादा बड़ी प्रोमेसिंग के साथ आने वाली है तो चलिए देखते हैं वीवो नेक्स 5 की कुछ लीक्ट पर उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो गाइस आप देख सकते हो वीवो नेक्स 5 की रेंडर फोटोस वाइट कलर में ये फोन की डिजाइन बहुत ही देखने को मिलेगा और ये भी दिखाई दे रहा है कि बोटम में एक प्रस्कॉपिक लेंस भी दिया जाएगा जिसमें की 5X ओप्टिकल जूम देखने को मिलेगा जो कि जैस की टेकनोलोजी के साथ आने वाला है और हमें ये भी क्लिए दिखाई दे रहे कि इस फोन में 50 प्राइमरी कैमरा लगी होगी जो कि Samsung की 1.2 मैक्रो मीटर की sensor होगी जो कि Xiaomi और OnePlus की flagship को टकर देने के लिए लगाया गया है और सामने के तरफ इस Vivo flagship phone में एक बड़ी सी 7-inch या फिर 6.7-inch की एक curved E5 AMOLED पैनल मिलेगा जो कि एक Quad HD resolution के साथ आएगी और हमें high screen refresh rate भी देखने को मि देगा और performance के लिए expect किया जा रहा है कि इस phone में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 की प्रोसेसर लगी होगी जो कि एक flagship प्रोसेसर है और last long काम करने के लिए इसमें 5000 mAh की बैटरी लगी होगी जो कि 80W fast charging को support करेगी और 40 या 50W की wireless charging technology भी देखने को मिलेगा और storage और RAM के लिए ये कहा जा रहा है कि ये phone 3 variant में आएगी 8GB RAM plus 256GB storage 12GB RAM plus 256GB storage और 12GB plus 512GB की RAM और storage के साथ आएगी और ये भी expect किया जा रहा है कि ये phone चार कलर में देखने को मिलेगा अर्थ ग्रे, night black, blue slate और white color में देखने को मिलेगा फिलाल launch date और price की अभी तक कोई भी rumors नहीं आई है बट Vivo इस phone को इसी मैंने February को announce करने वाला है तो अभी के लिए इतना ही और कुछ leaks आएगी तो आपको इसी चैनल पे इसकी information मिल जाएगी तो अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe और bell icon को दबा कर notification को on कर दीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले मेरे वीडियो क notification मिल जाएगी और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like जरूट किजिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो पे अभी के लिए peace out